अब ये अकाउंट क्या होता है? तो अकाउंट जो है वो एक रिकॉर्ड होता है of similar transactions at one place. तो मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर के अंदर अकाउंटिंग प्रोसेस पढ़ाया था, वहां पर हमने रिकॉर्डिंग देखा था, क्लासिफाइंग देखा था, समराइजिंग देखा था, एनालिसिस देखा था, इंटरप्रिटेशन देखा था एंड कम्युनिकेटिंग देखा था। तो वहां पर मैंने आपको बोला था कि रिकॉर्डिंग करते हैं हम जर्नल्स के अंदर और जर्नल में हम जर्नल एंट्रीज करते हैं, जबकि क्लासिफाइंग करते हैं हम लेजर के अंदर और लेजर के अंदर हम अकाउंट्स बनाते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं उसी क्लासिफाइंग की, उसी लेजर की जिसके अंदर हम अकाउंट्स बनाते हैं। तो यहाँ पर उसी अकाउंट की बात हो रही है। अकाउंटिंग के अंदर हम अकाउंट्स तो बनाएंगे ही बनाएंगे। तो अभी अकाउंट क्या होता है उसको एक बार देख लेते हैं। तो अकाउंट क्या है? अकाउंट एक रिकॉर्ड है of all similar transactions at one place. अगर हम एक ही जगह पर सारी सिमिलर ट्रांजैक्शंस को लिख दें तो उसको हम अकाउंट बोलते हैं। एग्जांपल अगर हम इसका देखें, अगर हम सारी सेल्स ऑफ गुड्स की ट्रांजैक्शंस को एक ही जगह लिख देंगे तो उसको हम सेल्स अकाउंट बोलेंगे। उसी तरीके से अगर हम मिस्टर एक्स जो कि हमारा वन ऑफ the supplier है उसकी सारी ट्रांजैक्शंस को एक जगह लिख देंगे तो उसको हम मिस्टर एक्स का अकाउंट बोलेंगे। तो अभी अकाउंट का फॉर्मेट कैसा होता है वो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन अकाउंट्स का आप मतलब समझ लो। जब हम एक ही टाइप की सिमिलर ट्रांजैक्शंस को एक जगह रिकॉर्ड कर देते हैं तो उसको हम अकाउंट्स बोलते हैं। और अकाउंट्स कहाँ प्रिपेयर होते हैं? अकाउंट्स प्रिपेयर होते हैं लेजर बुक में। अकाउंट्स से हमारी क्या क्या मदद हो सकती है, क्या क्या चीजों के बारे में हम अकाउंट से पता लगा सकते हैं। With the help of an account we can easily find answer to any questions like how much amount is due to each customer from respective customers account. तो अगर हम कस्टमर का अकाउंट बनाते हैं तो उससे हमें आसानी से पता चल जाता है कि कस्टमर ने हमारा कितना पैसा देना बाकी है। कैसे पता चलेगा? Let suppose आपने एक कस्टमर का अकाउंट बनाया जिसका नाम है मिस्टर ए। आप पूरे साल में आप मिस्टर ए को जो भी सेल करोगे उसको आप मिस्टर ए के अकाउंट में रिकॉर्ड करोगे और मिस्टर ए पूरे साल में आपको जितना भी पैसा देता जाएगा उसको भी आप उसी मिस्टर ए के अकाउंट में रिकॉर्ड करोगे। तो ईयर एंड पे जब आप मिस्टर ए के बारे में जानना चाहोगे तो मिस्टर ए से रिलेटेड जितनी भी ट्रांजैक्शंस हुई हैं पूरे साल में वो सारी आपको मिस्टर ए के अकाउंट में मिल जाएंगी। आपको आसानी से पता चल जाएगा पूरे साल में आपने मिस्टर ए को कितनी बार कितने अमाउंट के गुड्स सोल्ड करे और मिस्टर ए ने आपको कितनी बार कितना पैसा पे करा। तो मिस्टर ए से रिलेटेड सारी बातें आपको आसानी से पता चल जाएंगी मिस्टर ए के अकाउंट को देखने से। तो जो हमारे अकाउंट होते हैं वो हमारे काम को आसान कर देते हैं। अगर हम उसी तरीके से परचेज अकाउंट बनाएं, सेल्स अकाउंट बनाएं तो हमें आसानी से पता चल सकता है कि पूरे साल में हमने कितनी परचेज करी है या फिर पूरे साल में हमने कितनी सेल करी है। अभी मैं आपको अकाउंट का फॉर्मेट दिखा देता हूँ जिससे आपको और भी अच्छे से बातें समझ में आ जाएंगी। तो यहाँ पर हमारी अकाउंटिंग कहती है कि आपका जो अकाउंट होता है वो टी शेप फॉर्मेट का होगा। ये देखो आपको टी दिखाई दे रहा है, इस शेप का हमारा अकाउंट बनता है। अकाउंट बनता कैसे है यहाँ पर आप देख लो। तो अकाउंट हमारा कुछ इस तरीके का बनता है। ये आपको थोड़ा बहुत टी शेप फॉर्मेट लग रहा होगा, ऊपर से एक लाइन है और बीच में भी एक लाइन है। अगर आप सिर्फ इतना देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये टी शेप फॉर्मेट है। यहाँ पर दो पार्ट्स अलग अलग कर रखे हैं, लेफ्ट और राइट। जो लेफ्ट साइड में पर्टिकुलर और रुपीज लिखा है वो लेफ्ट वाला पार्ट है और जो राइट साइड में पर्टिकुलर और रुपीज लिखा है वो राइट वाला पार्ट है। लेफ्ट वाले साइड को हम बोलते हैं डेबिट और राइट वाले साइड को हम बोलते हैं क्रेडिट। और ऊपर लिखते हैं हम नेम ऑफ अकाउंट। अगर हम परचेज का अकाउंट बना रहे हैं तो ऊपर हमारा परचेज अकाउंट लिखा जाएगा। अगर हम सेल्स का अकाउंट बना रहे हैं तो ऊपर हमारा सेल्स अकाउंट लिखा जाएगा। अगर हम कैश अकाउंट बना रहे हैं तो ऊपर हमारा कैश अकाउंट लिखा जाएगा। तो जो भी अकाउंट हम बनाएंगे उसका नाम ऊपर लिख दिया जाएगा। तो एक बार मैं आपको एक हल्का सा आइडिया देता हूँ कि अकाउंट बनता कैसे है, किस तरीके से अकाउंट के अंदर ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करा जाता है। तो हम एक एग्जांपल लेते हैं कैश अकाउंट का, ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, ऊपर ऊपर से बात करेंगे। तो यहाँ पर आप देखो ये हमारा कैश अकाउंट है। कैश हमारे लिए क्या होता है, कैश हमारे लिए असेट होता है और अकाउंटिंग के अंदर जो है असेट्स को लेके अलग रूल है, लायबिलिटी को लेके अलग रूल है, कैपिटल को लेके अलग रूल है, रेवेन्यू को लेके अलग रूल है, एक्सपेंस को लेके अलग रूल है। तो इसी तरीके से हमारे पास कई सारे अलग अलग रूल्स होते हैं जो हम आने वाले चैप्टर्स के अंदर पढ़ेंगे। लेकिन अभी इसको समझने के लिए मैं आपको एक छोटी सी बात बता देता हूँ कि जब भी हमारी असेट बढ़ती है तो हम उसको डेबिट साइड में लिखते हैं और जब भी हमारी असेट कम होती है तो उसको हम क्रेडिट साइड में लिखते हैं। डेबिट साइड का मतलब हो गया लेफ्ट साइड और क्रेडिट साइड का मतलब हो गया राइट साइड। अब देखो डेबिट को हम डीआर भी लिखते हैं और क्रेडिट को हम सीआर भी लिखते हैं। तो हमने डेबिट साइड में डीआर लिख दिया और क्रेडिट साइड में सीआर लिख दिया और हम बना रहे हैं कैश अकाउंट, इसीलिए अकाउंट का नाम हमने ऊपर लिख दिया कैश अकाउंट। बाकी यहाँ पर हमारा पर्टिकुलर फॉर रुपीज लेफ्ट साइड भी आएगा और particular for rupees right side भी आएगा। अब हम जो भी ट्रांजैक्शन को अपने लेफ्ट साइड में रिकॉर्ड करते हैं उसके साथ हम टू लगाते हैं और जो भी ट्रांजैक्शन को हम अपने राइट साइड में रिकॉर्ड करते हैं उसके साथ हम बाय लगाते हैं। तो देखो आप लेफ्ट साइड में सभी ट्रांजैक्शन के साथ टू लगा हुआ है और राइट साइड में सभी ट्रांजैक्शन के साथ बाय लगा हुआ है। तो अगर मैं सबसे पहले लेफ्ट साइड को देखूं तो लेफ्ट साइड में हमारी वो सारी ट्रांजैक्शंस आएंगी जिसकी वजह से हमारे बिजनेस के अंदर कैश इंक्रीज होगा, क्योंकि ये हमारा कैश अकाउंट है और कैश का मतलब हो गया असेट। तो हम कह सकते हैं कि हमारा एक असेट अकाउंट है और असेट अकाउंट के अंदर जब भी असेट बढ़ता है तो वो आपका डेबिट होता है और जब भी असेट कम होता है तो वो आपका क्रेडिट होता है। सबसे पहले देखते हैं लेफ्ट साइड को। तो सबसे पहले लिखा हुआ है हमारा कैपिटल अकाउंट। कैपिटल हमारे लिए लायबिलिटी है, लेकिन कैपिटल से हमारे पास कैश भी आता है। अगर ओनर बिजनेस के अंदर कैपिटल इन्वेस्ट करता है तो उससे बिजनेस की लायबिलिटी तो बढ़ती है, लेकिन साथ के साथ बिजनेस के पास कैश भी आता है। और यहाँ पर हम बना रहे हैं कैश अकाउंट, तो हमें ध्यान रखना है सिर्फ कैश के ऊपर कि बिजनेस के पास कितना कैश आया और बिजनेस के पास से कितना कैश गया। उसके अलावा अभी हमें और कोई भी बात नहीं सोचनी। तो यहाँ पर देखो अगर बिजनेस के अंदर कैपिटल इंट्रोड्यूस होती है, ओनर बिजनेस के अंदर कैपिटल इन्वेस्ट करता है तो उसकी वजह से बिजनेस का कैश इंक्रीज करेगा और कैश इंक्रीज करेगा इसका मतलब असेट इंक्रीज करेगा। तो डेबिट साइड में हमने कैपिटल अकाउंट लिख दिया कि 2 लाख से बिजनेस का कैश इंक्रीज हुआ, जिसका रीजन था कैपिटल अकाउंट। उसके बाद देखो दूसरा हमारा कैश सेल्स, बिजनेस ने कैश सेल्स करी जिसकी वजह से बिजनेस के पास पैसा आया, यानी बिजनेस का कैश इंक्रीज हुआ। तो बिजनेस का 1 लाख से कैश इंक्रीज हुआ जिसको हमने डेबिट साइड में लिखा। तो समझ में आ रही है आपको बात? बाकी आप इसकी टेंशन मतलब आगे आने वाले चैप्टर्स के अंदर मैं इसके प्रॉपर रूल बताऊंगा, पूरा प्रोसेस बताऊंगा, किस तरीके से हम जर्नल एंट्रीज करते हैं, किस तरीके से हम लेजर्स बनाते हैं, अकाउंट्स बनाते हैं, सारी बातें हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। आगे देखो कमीशन रिसीव, बिजनेस को कमीशन रिसीव हुआ जिसकी वजह से बिजनेस का कैश इंक्रीज हुआ। तो बिजनेस के पास 20,000 का कैश और इंक्रीज हो गया। रीजन क्या था? Commission received. नेक्स्ट है आपका रेंट रिसीव्ड, बिजनेस को रेंट रिसीव हुआ जिसकी वजह से बिजनेस का कैश इंक्रीज हो गया, तो उसको हमने डेबिट साइड में लिख दिया। उसके बाद है सेल्स ऑफ फिक्स एसेट, तो बिजनेस ने फिक्स एसेट को सेल करा। अब फिक्स एसेट अगर सेल करा जा रहा है तो बिजनेस के पास पैसा आया होगा, और अगर बिजनेस के पास पैसा आया है तो यहाँ पर हम उसको डेबिट साइड में लिख देंगे, क्योंकि हम बना रहे हैं अभी कैश अकाउंट, हमारा सारा फोकस सिर्फ कैश के ऊपर है, हमें नहीं मतलब कैश के अलावा बिजनेस के पास क्या आ रहा है क्या जा रहा है। तो लेफ्ट साइड में हमने वो सारी ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड कर दी जिसकी वजह से बिजनेस के पास कैश आया है। अब हम देखेंगे अपनी राइट साइड यानी अपने क्रेडिट साइड, और क्रेडिट साइड में बहुत सारी ट्रांजेक्शन्स लिखी जाती हैं जिसकी वजह से बिजनेस का कैश डिक्रीज होता है, यानी बिजनेस के पास से कैश जाता है। तो देख लेते हैं एक एक करके। सबसे पहले है कैश परचेस। तो अगर आप कैश में परचेस करते हो तो उसकी वजह से आपका कैश कम होगा ही होगा। तो यहाँ पर चार लाख पचास हजार की आपने कैश परचेस करी है जिसकी वजह से आपका कैश कम हो गया, तो उसको क्रेडिट साइड में हमने रिकॉर्ड कर दिया। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा रेंट पेड। तो अगर आपने रेंट पे करा है तो आपका कैश तो डिक्रीज होगा ही होगा। जब हमने रेंट रिसीव करा था तो हमारा कैश इंक्रीज हुआ था, अब हम रेंट पे कर रहे हैं तो हमारा कैश डिक्रीज होगा। नेक्स्ट है हमारा सैलरी पेड। अगर आप सैलरी पे करते हो तो उसकी वजह से भी आपका कैश डिक्रीज होगा, तो वो भी हमने क्रेडिट साइड में लिख दिया। तो क्रेडिट साइड में हमने वो हर वो ट्रांजेक्शन लिख दी जिसकी वजह से हमारा कैश डिक्रीज होता है। तो समझ में आ गया आपको। तो डेबिट साइड में हमारी वो एंट्रीज थी जिसकी वजह से हमारा कैश इंक्रीज हुआ था, और क्रेडिट साइड में हमारे पास वो एंट्रीज हैं जिसकी वजह से हमारा कैश डिक्रीज हुआ है। अब ये लास्ट में बाय बैलेंस सीडी क्या लिखा हुआ है तो इसको भी समझा देता हूँ बिल्कुल दो मिनट। पहले आप लेफ्ट साइड की जितनी भी ट्रांजेक्शन हैं उन सबका टोटल कर लो, तो कितना आएगा, दो लाख प्लस एक लाख प्लस बीस हजार प्लस चालीस हजार प्लस चार लाख, टोटल हो गया हमारा सात लाख साठ हजार। और अगर हम राइट साइड की ट्रांजेक्शन का टोटल करें तो कितना हुआ, चार लाख पचास हजार प्लस साठ हजार प्लस तीस हजार, टोटल हो गया हमारा पांच लाख चालीस हजार। तो लेफ्ट साइड का टोटल आ रहा है सात लाख साठ हजार, जबकि राइट साइड का टोटल आ रहा है पांच लाख चालीस हजार। तो जो भी साइड का टोटल ज्यादा होता है, बड़ा होता है, उसको हम नीचे दोनों साइड में लिख देते हैं। तो हमारे पास बड़ा वाला टोटल कौन सा है, सात लाख साठ हजार, तो उसको हमने नीचे लिख दिया लेफ्ट साइड में भी और राइट साइड में भी। अब लेफ्ट साइड का टोटल तो ठीक है, लेकिन अगर हम राइट साइड को टोटल करें तो नीचे लिखा हुआ है सात लाख साठ हजार, जबकि इनका टोटल आ रहा है पांच लाख चालीस हजार, यानी कितने का डिफरेंस आ रहा है, दो लाख बीस हजार का। तो दो लाख बीस हजार रुपए हम यहाँ पर लिख देंगे। अभी हमारा टोटल सही हो गया। तो ये दो लाख बीस हजार रुपए क्या है, ये हमारा बैलेंस है या फिर आप कहो ये हमारा डिफरेंस है। तो यहाँ पर जितना भी डिफरेंस आता है उसको हम लिख देते हैं बाय बैलेंस सीडी। इसका मतलब होता है बाय बैलेंस कैरिड डाउन। तो अब ये क्या होता है इसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे, आगे आने वाले चैप्टर्स के अंदर डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी फिलहाल के लिए आप इतना समझ लो कि अगर टोटल करने के बाद हमारा कोई डिफरेंस आता है तो उस डिफरेंस को हम बाय बैलेंस सीडी का नाम देकर लिख देते हैं। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि बिजनेस के अंदर कैश बैलेंस बचा हुआ है दो लाख बीस हजार का। कैसे निकाला मैंने ये, तो अगर आप कैश अकाउंट के डेबिट साइड को देखो तो डेबिट साइड में वो सारी ट्रांजेक्शन लिखी हुई है जिसकी वजह से बिजनेस के पास कैश आया था। तो डेबिट साइड का टोटल आ रहा है हमारा सात लाख साठ हजार रुपए, यानी बिजनेस के पास टोटल सात लाख साठ हजार रुपए का कैश आया था, जिसमें से बिजनेस के पास से पांच लाख चालीस हजार का कैश चला गया। पांच लाख चालीस हजार कहां से आया, क्रेडिट साइड का टोटल देखो, चार लाख पचास हजार प्लस साठ हजार प्लस तीस हजार, कितना हुआ पांच लाख चालीस हजार। तो सात लाख साठ हजार में से पांच लाख चालीस हजार रुपए बिजनेस के पास से चला गया। अब बताओ बैलेंस कितना बच गया, बैलेंस बच गया दो लाख बीस हजार रुपए। तो बिजनेस के पास ईयर एंड पे कैश बैलेंस कितना बचा हुआ है, दो लाख बीस हजार रुपए, जिसको हमने बाय बैलेंस सीडी के नाम से लिख दिया। तो समझ में आ गया आपको। तो अकाउंट कैसे बनता है आपको समझ में आ रहा है, थोड़ा बहुत फॉर्मेट आपको क्लियर हुआ। बाकी हमें डिटेल में तो इसके बारे में डिस्कस करना ही है, जब हम लेजर वाले चैप्टर को देखेंगे तो वहां पर हम सभी टाइप्स के अकाउंट्स के बारे में पढ़ेंगे। तो ये आपका अकाउंट वाला पॉइंट भी क्लियर हो गया, समझ में आ गया अच्छे से।